Virat Kohli को टीम इंडिया से बाहर करने का हो रहा है प्लान। आने वाले T20 world cup में नहीं मिली जगह। आने वाले T20 world cup में भारतीय टीम का कप्तान कौन होगा, इस राज से भले ही पर्दा उठ चुका हो, लेकिन Virat Kohli की टीम में क्या भूमिका होगी, इस पर अभी भी संदेह बरकरार है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सिलेक्टर विराट को 1 जून से शुरू होने जा रहे T20 world cup में शामिल करने के लिए इच्छुक नहीं है। बता दूं कि चयनकर्ता किंग कोहली की टी ट्वेंटी की स्थिति को लेकर दुविधा में है। टीम में तेजी से कई युवा प्लेयर्स आ रहे हैं जो टी ट्वेंटी में फटाफट स्टाइल में रन बनाते हैं, पहली गेंद से चौके छक्के उड़ाते हैं, जो कोहली के एंकर रोल वाले खेल पर भारी पड़ सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कोहली सबसे छोटे फॉर्मेट में टीम इंडिया की डिमांड पूरी करने में सक्षम नहीं है। कोहली के पास अब आखिरी मौका 22 मार्च से शुरू होने वाला आईपीएल 2024 ही बचा हुआ है, जहां वो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के लिए धमाकेदार प्रदर्शन कर अपने आलोचकों का मुंह बंद कर सकते हैं। हालांकि हर स्थिति में आखिरी और फाइनल निर्णय मुख्य चयनकर्ता अजित आगरकर पर निर्भर होगा, क्योंकि बीसीसीआई के शीर्ष अधिकारी इस नाजुक मामले में शामिल नहीं होना चाहेंगे। इस पूरे मामले पर एक सूत्र ने कहा, यह बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है और बहुत से लोग इसमें शामिल होने के लिए तैयार नहीं है। ऑस्ट्रेलिया में 2022 में T20 world cup में सेमीफाइनल में भारत के हारने के बाद रोहित शर्मा और कोहली दोनों ने ब्रेक लेने का फैसला लिया था। इसके बाद हार्दिक पांड्या को टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी सौंप दी गई थी, लेकिन अचानक दोबारा हुई इंजरी और खराब फिटनेस के चलते हुए हार्दिक पांड्या को वनडे विश्व कप के बीच से ही बाहर होना पड़ा और वह अब तक टीम में वापसी नहीं कर पाए हैं। इसके चलते अब पूरा प्लान बदलना पड़ा है। बीसीसीआई सचिव जय शाह ने खुल मंच से रोहित शर्मा को कप्तान बनाने की पुष्टि की है। हाल ही में हुए वनडे विश्व कप के दौरान जहां रोहित शर्मा ने अपना आक्रामक खेल दिखाया, जो उन्हें एक टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट ओपनर के रूप में भी सेट करता है, तो कोहली अपने आजमाए और परखे हुए तरीके पर अड़े रहे। उनकी बैटिंग स्टाइल में हमेशा की तरह वही पुराना एंकर का रोल नजर आया, जो वनडे में भले ही जरूरी है, लेकिन टी ट्वेंटी में शायद फिट नहीं बैठता। वैसे आपका क्या कहना है इस पूरे मुद्दे पर? क्या Virat Kohli को T20 world cup 2024 में मौका मिलना चाहिए या नहीं? आपका ओपिनियन कमेंट्स करके बताइए। आशा करता हूँ कि ये जानकारी भरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक करना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ नए और रोचक जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।